कि कुद को कवर रखे और सेफ रहें राधे राधे दर्शको मैं शान भी आपकी आयरुवेदी कंसल्टेंट क्रपा शक्ति आयरुवेदा में आपका स्वागत करती हूँ आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि शरीर पर होने वाले मस्सों को घरे लुपाय का इस्तमाल करके हम जड़से कैसे हटा सकते हैं वैसे तो मस्से शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकते हैं लेकिन आमतोर पर चहरे, गर्दन और कंधे पर इनके समस्या जादा होती है मस्से आपके शरीर को कोई नुकसान तो नहीं पहुचाते लेकिन आपकी लुक्स को जरूर खराब कर देते हैं इसके कारण कई लोग थोड़ा अनकमफरडेबल फील करने लगते हैं पर कुछ होम रेमेडीज ऐसी भी हैं जिनके इस्तिमाल से आप इस समस्या को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं जिसमें पहला है बेकिंग सोडा और अरंडी का तेल इसके लिए आप दो चुटकी बेकिंग सोडा और कुछ पून अरंडी का तेल यानि केस्टर ओयल को एक साथ मिक्स करके एक थिक पेस्ट बना लें और फिर इस पेस्ट को रात में सोने से पहले मस्य पर लगा लें इसे लगाने के बाद इसके उपर से एक bandage लगा लें ताकि पेस्ट उस जगा से हटे ना फिर सुबह उटकर इसे हटा कर सकिन को साफ कर लें इस विधी को 3-5 दिन लगातार करने से आपको बहतर रेजल दिखेगा दूसरा है लेसुन का पेस्ट लेसुन की कलियों को छील कर इनका पेस्ट बना ले और इस पेस्ट को मस्टे पर लगाएं ध्यान रखें कि पेस्ट चाहे कैसा भी हो या किसी का भी हो पर वो गाला होना चाहिए ताकि आपके आराम से मस्टे पर टिक सके और जब आप bandage लगाएं तो यह पेस्ट मसे पर ही होना चाहिए तीसरा है फ्रेश ऐलोवेरा जयल एलोवेरा प्लांट की फ्रेश लीव से आप जयल निकाले और फिर इसे मसे पर लगा ले ऐसा आपको दिन में तीन से चार बार करना है एलोवेरा जयल में कई ऐसे प्राकरतिक गुन और जिसको रेगुलर यूज करने पर ही फायदा होगा और इससे केवल छोटे-छोटे मस्तों को हटाया जा सकता है काले घने और मोटे मस्तों के लिए अलग से ट्रीटमेंट के जरुवत पड़ती है चोथा है एपल साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका सेब का सिरका लगा कर मस साप कर लें इसके बाद आप चाहें तो एपल साइडर विनेगर को पाने के साथ मिला कर सकते हैं ताकि तवच्छा पर कहीं और नया मस्ता ना निकले और आपके स्कीन रहे ऐसा आपको लगादार चार से साथ दिन तक करना है नियमित रूप से एक सपता तक इस्तेमाल करने से ही आपका मस्ता जड़ से खत्म हो जाएगा तो यह थे कुछ मस्ते को खत्म करने के घरेलू उपाए आज की वीडियो में इतना ही इसके अलावा गर आपको स्वास्ता से जुड़ी कोई भी समस्या है या कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे स्क्रीन पर दिये नमबर पर सिधा समपर कर सकते हैं और ऐसी ही स्वास्ता से जुड़ी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रही है हमारे चानल क्रपाशक्ति आयुरवेदा के साथ आखिर कब तक दवा खाएंगे अपना ये क्रिपाशक्ति अगर आप रोगों से सुरक्षा पाना चाहते हैं तो अपना ये क्रिपाशक्ति